हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे hindalco share के बारे में। hindalco share में पिछले तीन दिनों से कंसिस्टेंटली छोटी छोटी गिरावट हो रही है, तो क्या ये गिरावट कंटिन्यू हो सकती है, इस पर हम कर लेते हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा, आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है। हमने यहाँ पर देखा पाँच सौ रुपए से स्टॉक नीचे की तरफ आया था और ये गिरावट सीधा स्टॉक को कहाँ तक लेकर के जाती है, लगभग लगभग तीन सौ नौ, तीन सौ दस रुपए तक। यहाँ से जब स्टॉक में करेक्शन आता है तो यहाँ पर हम देखते हैं ऊपर की तरफ साढ़े चार सौ रुपए तक स्टॉक जाता है। देखिएगा साढ़े चार सौ तक जाने के बाद हमें क्या दिखाई दिया, स्टॉक यहाँ पर कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई दिया चार सौ से साढ़े चार सौ के बीच में। ये देखिएगा इस रेंज की मैं बात कर रहा हूँ, चार सौ साढ़े चार सौ के बीच में जाने के बाद स्टॉक नीचे आता है। नीचे आते ही तीन सौ साठ रुपए पे सपोर्ट जनरेट करने के बाद स्टॉक में हमें फिर से तेजी देखने को मिलती है और इस तेजी के बाद हमने देखा स्टॉक ने एक सपोर्ट जनरेट करा था तीन सौ अस्सी रुपए पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पर होने वाला है, इसे आप ध्यान रखिएगा। यहाँ से स्टॉक फिर ऊपर की तरफ गया, साढ़े चार सौ रुपए तक जाने के बाद स्टॉक में एक हल्का करेक्शन आता है। इस हल्के करेक्शन में हमने देखा स्टॉक फिर से ऊपर की तरफ जाता हुआ हमें दिखाई दिया। फाइनली स्टॉक फिर से नीचे की तरफ गिरा और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, जो रेड कलर की लाइन है दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन, इस पे स्टॉक सपोर्ट कर रहा है। ये देखिए यहाँ सपोर्ट किया, उसके बाद यहाँ भी सपोर्ट किया। एक बार फिर से चलते हुए स्टॉक कहाँ पहुंचा, पांच सौ रुपए पर। पांच सौ पे जाते ही आप देखिएगा यहाँ से जब रिजेक्शन आया तो स्टॉक फिर से जाकर के कहाँ पर रुकता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ अस्सी रुपए पे स्टॉक ने फिर से सपोर्ट लिया है। ये देखिएगा यहाँ पर सपोर्ट लेने पर स्टॉक ऊपर की तरफ चलता हुआ दिखाई दिया और ऊपर जाते समय फिर आप देखेंगे जो रेड कलर की लाइन है, जहां पर पहले सपोर्ट लिए गए थे वहीं से हमें रिजेक्शन दिखाई दे रहा है, जो कि दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है। तो फ्रेंड यहाँ पर आपको रडार पर यह रखना है कि यदि यहाँ पर जाने के बाद रिजेक्शन आया है, मतलब रिजेक्ट किसने किया है, दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन ने, तो ये गिरावट एक बार फिर कंटिन्यू आपको दिखाई दे सकती है। नीचे जो ग्रीन लाइन है पचास दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन, यदि ये लाइन भी कल के दिन टूटती है तो स्टॉक एक बार फिर से आपको नीचे की तरफ लगभग लगभग तीन सौ अस्सी रुपए तक दिखाई दे सकता है। यदि तीन सौ अस्सी तक गिर के यहाँ पर आपको रिवर्सल दिखाई दे तब आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं तीन सौ साठ का स्टॉप लॉस लेकर के। ऊपर की तरफ जो टारगेट रहेगा वो आपका यहाँ पर चार सौ रुपए के ऊपर लगभग लगभग यहाँ पर चार सौ बीस रुपए के आसपास का आप रख सकते हैं। तो फ्रेंड ये था हमारा टेक्निकल व्यू hindalco share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। Thank you so much for watching this video.